जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं exam tour चैनल पर। जो भी BPSC के विद्यार्थी होंगे या bpscpt का भी एग्ज़ाम देना चाहते हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, ये एक बहुत बड़ा इशू है। इसे समझेंगे और दोनों में बाइफर्केट कर, करेंगे कि पहले जो एग्ज़ाम होता था और अब जो दो बार एग्ज़ाम होगा, दो बार कहने का अर्थ हुआ कि एक बीस को और अगला बाईस को, तो उसमें क्या अंतर हो सकता है, क्या आप लोगों को समस्या हो सकता है और सरकार के द्वारा, आयोग के द्वारा क्या व्यवस्था किया गया है, इस बात को जानेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। यदि आपका अपना कोई सुझाव हो, अपना कोई राय हो, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। BPSC विद्यार्थी से मैं एक नम्र निवेदन करूंगा कि आप जितने भी पीसीएस या आईएएस की तैयारी करते हैं, वह सभी विद्यार्थी इस बात को जवाब देंगे कि क्या कोई भी एग्ज़ाम अभी तक वर्तमान समय में किसी भी व कोई भी स्टेट पीसीएस हो या यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, दो दिनों में कराया गया है पीटी का एग्ज़ाम। इस बात को कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। चलिए सबसे पहले बता दें कि प्रश्न पत्र लीक होने की घटना को रोकने और कदाचार रहित परीक्षा को लेकर BPSC ने उठाई है कड़ी कदम। अब देखिए कड़ी कदम में ये क्या उठाए हैं, इस बात को जानेंगे। और किसी भी प्रकार का, चूंकि आप भी प्रशासन में जाना चाहते हैं, प्रशासनिक अधिकारी बनना चाहते हैं, तो आप अपने अनुसार इसमें सुझाव जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, ताकि मैं जाऊं किसी भी व्यक्ति का इंटरव्यू लेने या bpsc अधिकारी का इंटरव्यू लेने, तो उनसे उस प्रश्न को मैं कर सकूं। विद्यार्थी लोग जरूर कमेंट करेंगे। बीस व बाईस सितंबर को दो शिफ्टों में होगी सड़सठवीं bpscpt की परीक्षा। अब देखें यहाँ पे थोड़ा सा देख लेंगे। BPSC द्वारा ली जाने वाली सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा बीस सितंबर और बाईस सितंबर को दो शिफ्टों में होगी। दोनों शिफ्ट के प्रश्न पत्र अलग-अलग होंगे। अब यहीं से लोचा शुरू होगा, उस लोचा को आप समझने का प्रयास करेंगे। दो शिफ्ट में होगी, दोनों शिफ्ट के प्रश्न पत्र अलग-अलग होंगे और उनके परसेंटाइल को मिलाकर मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, यानी कि परसेंटाइल दिखा जाएगा और उसके बाद मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। दो शिफ्टों में परीक्षा होने पर सेंटर की संख्या कम होगी। इससे BPSC, bpsc स्थानीय प्रशासन और पुलिस अपने संसाधन और मैन पावर को बेहतर ढंग से पूरी परीक्षा प्रक्रिया की निगरानी में लगा सकता है। यानी कहने का अर्थ हुआ, BPSC के द्वारा, bpsc आयोग के द्वारा कहने का अर्थ है कि दो शिफ्टों में होगी तो उनकी परेशानी कम होगी और उनके पास जो भी मैन पावर है उस मैन पावर को वह लगाकर अच्छा से परीक्षा कराएंगे। आठ मई में एग्जाम हुआ था आपका। आठ सौ चार पदों पर नियुक्ति के लिए सड़सठवीं पीटी की परीक्षा ली गई थी। छः पॉइंट टू लाख आवेदन में से चार लाख से अधिक इसमें शामिल हुए थे। हालांकि इसका प्रश्न पत्र परीक्षा होने से पहले ही वायरल हो गया और परीक्षा रद्द करनी पड़ी। इसी को देखते हुए BPSC के अध्यक्ष अतुल प्रसाद और सचिव जीउत सिंह ने गुरुवार को परीक्षा पद्धति में कई परिवर्तन की घोषणा की ताकि घटना को रोका जा सके। देखिए आप में क्या-क्या परिवर्तन हुआ है इस बात को समझेंगे और जानेंगे, क्योंकि आपको भी एग्जाम देना है तो जानना चाहिए। अब देखिए पहला परिवर्तन क्या होगा। आठ मई को परीक्षा शुरू होने से पहले प्रश्न पत्र लीक हो गया। इसको देखते हुए आठ सौ चार पदों पर अच्छी निगरानी से परीक्षा कराने का जिम्मा लिया गया है सरकार के द्वारा, आयोग के द्वारा। परीक्षा के परीक्षार्थी के सामने खुलेंगे प्रश्न पत्र सील। आपका सील प्रश्न पत्र आएगा और वह परीक्षार्थी के सामने खुलेगा, ये अच्छी बात है। सील मोहर पहले भी आता था लेकिन कुछ दिनों से नहीं आ रहा था, अब आ रहा है, अच्छी बात है। प्रश्न पत्र एक सील बंद लिफाफे में हो रहेगा। परीक्षा से पाँच मिनट पहले इसका सील परीक्षार्थियों के सामने उसके ठीक तरह से दिखाने के बाद खुलेगा। इसमें भी पेपर को लीक होने से रोकने में मदद मिलेगी। अच्छी कदम है। दो नंबर में दिया गया है, आ, दूसरा बताया गया है परीक्षार्थी के सामने ही सीलबंद किया जाएगा और उत्तर पुस्तिका को, यानी कि आप जो देंगे उत्तर पुस्तिका उसको परीक्षार्थी के सामने ही बंद कर दिया जाएगा, सील मोहर लगा दिया जाएगा। परीक्षा समाप्त होने के बाद हर, हर अभ्यर्थी की उत्तर पुस्तिका को उसके सामने ही एक लिफाफे में सील बंद किया जाएगा। आयोग की ओर से अभ्यर्थी को निर्देश भी दिया जाएगा कि परीक्षा खत्म होने के बाद कुछ देर परीक्षा कक्ष में रुककर अपने आंखों से सामने ही उत्तर व परीक्षक से लिफाफे में सीलबंद करवाएं ताकि किसी भी तरह का परिवर्तन की आशंका न हो। बहुत अच्छी कदम है, इस कदम को सराहना किया जाना चाहिए। चलिए, लेकिन कुछ कदम है जिसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। हर सेंटर पर लगेंगे जैमर, अच्छी बात है। हर सेंटर पर पहले भी लगता था, अब भी लग जाए। मोबाइल जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के माध्यम से परीक्षा में चीटिंग करने या प्रश्न पत्र को लीक करने से रोकने के लिए हर सेंटर पर जैमर लगाने की व्यवस्था होगी। यदि उससे अधिक जैमर नहीं मिल सके तो ऐसे सेंटर पर जहां जैमर नहीं लगे होंगे वहां आयोग के द्वारा निगरानी स्तर को बहुत बढ़ा दिया जाएगा। मान लीजिए जैमर का व्यवस्था अगर सरकार के पास नहीं आया तो उस सेंटर पर आयोग के द्वारा कुछ बड़े-बड़े अधिकारी, कुछ आले, आला अधिकारी वहां पे लगा दिया जाएगा ताकि वहां पर जैमर का काम अधिकारी ही कर लें। चलिए, अच्छी कदम है। अगला है स्मार्ट लॉक लगे स्टील ट्रक में प्रश्न पुत्रिका, प्रश्न पुस्तिका पहुंचाएंगे सेंटर पर पुलिस। यानी कि एक तरीका से संपूर्ण उसको सीलबंद कर दिया जाएगा, बड़ा-बड़ा कंटेनर होगा या जो हो उसमें बंद कर दिया जाएगा और उस ट्रक पर लदे रहेंगे स्टील ट्रंक से, और उसको परीक्षा में जीपीएस के आधार पर, देखिए अब यहाँ पे परीक्षा केंद्र पर ले जाएंगे। जी, जीपीएस आधारित लॉक होने, होने से इसके खोल, खोलने पर अपना रिकॉर्ड होगा कि ट्रंक कब और कहाँ खोला। लॉक को प्रयोग करने के दौरान बीएसएससी कार्यालय में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। देखिए अच्छी कदम है, बहुत सारा सुधार हुआ है, अच्छी बात है अगर इस तरीका से होता है। और इसमें इससे भी, इस सुधार से भी यदि हम लोग कदाचार को रोक पाते हैं और जो भी प्रश्न पत्र लीक कराते हैं उनको हम रोक पाते हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन सरकार के द्वारा और आयोग के द्वारा जो भी एग्जाम कराया जाए, जो भी एग्जाम लिया जाए, वो समय रहते ले लिया जाए और बच्चों को ध्यान में रखते हुए सेंटर या एग्जाम लेने का प्रयास किया जाए। अभी इसमें एक और अहम मुद्दा है, उसको अगला वीडियो में मैं बनाऊंगा। तब तक इस वीडियो को आप देखें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।